वेकम टो प्रिंच सम मशीन्स प्राइवेल एंटर्ड रेल्वे रोड सरांग पंजाब यह जो मशीन आफ रेम में देख रहे हो यह बूड ड्रिलिंग मशीन है स्मार्ट सीरिस की स्मार्ट सीरिस हम इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसकी जो आगे पीछे की मूश्मन्ट है और साइडवाईज मूव्मेंट है यह दोनों बेरिंग के उपर है जिस्ते के बहुत ही अराम से चलती है और इसमें बहुत ज़्यादा एक्टुरिसी भी आती है जो बेरिंग इसमें लगाए गए हैं यह एंटी एंट जपान कंपनी के बेरिंग हैं काफी कॉसली होते हैं हमारी मिशीने मार्कट के मकावले में थोड़ी सी महंगी होती हैं लेकिन अगर आप क्वल्टी के साथ कंपेर करो तो कोई ज्यादा उनकी कोस्त नहीं होती बहुत ही लॉंग लाई बहुत ही इमांदरी से बनाएगी मिशीने होती हैं बहुत ही साफ सुत्री और बिलकुल यह सेक्षन की दो बैटे इसमें लगाए गई हैं तांकि आप पूरी टॉर्क साथ काम कर सकें और ड्रिल को पकड़ने के लिए इसमें ER 32 का कॉलर दगाया गया है यह जो कॉलर्ट है यह सी एंसी मिशीनों के अंदर यूज होते हैं तो ER 32 का इसमें कॉलर्ट दगाया गया है इसमें बर्मा लगाके अब इसको कैसे टाइट करना है वह हम आपको अभी दिखाते हैं इसके साथ यह दो स्पैनर पर वैड़ किये गए हैं एक चावी पिछे लगाके आगे से इसको ऐसे टाइट करना है क्योंकि इसकी मुवमेंट है यह जो बेरिंगों के उपर है बहुत ही अराम से बहुत ही फ्रीली जलता है यह लेकिन इसको रोकने के लिए यहां पे इसका लॉग पर वैड़िया है किया गया गया है लॉग लगाने के बाद यह बिल्कुल जाम हो जाए क्योंकि साइडवेज मुवमेंट भी बेरिंगों के उपर है तो यह भी बहुत इजली चलता हुआ इसकी अपड़ान मुवमेंट के लिए नीचे वील परवाइड किया गया है यहां से इसको आप उपर नीचे कर सकते हो इसका भी अलग से लॉक दिया गया है कीने के करता है। यह जो क्लेंप है यह बुड है के मिताब इसको यहां से उप नीचे की आष prototy का तो यह और यह वाले क्लेंप है इसको भी आगे पिछे हम अपनी वह के मिताब कर सकते हैं। तो यह दोनों तरफ हमने सल स्टॉप पर प्रवाइड किये हैं जितनी आपने लंबी सुराक बारना है उससाब से आप दोनों तरफ इसको सेट कर लो तो उसके अंदर-अंदरी फिर स्लैड चलेगी तो उससे बर्मा तोटने का डन नहीं रहता है रहता है तो हमारी यह जो इंड़स्ट्री यह पंजाब के अंदर सरहंद के अंदर सिच्वेटर है अब कभी भी हमें विजट कर सकते हो यह वाली मशीन हम आउडर के पर त्यार करते हैं यह हमारी रेगुलर प्रडक्शन की मशीन नहीं है इसके लिए आपो थोड़ा समय जादा देना पड़े हैं थैंक यू सो बाच